नमस्कार, पब्लिक न्यू चैनल में आप सभी का स्वागत है अपने छेतर की सभी महतपूर्ण खबरों की जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें छेतर के खेतोलाई गाउं में नव निर्मित बालाजी मंदिर का नौ दिवसिय प्राण प्रतिष्ठा महत्षव का शनिवार को आगाज किया गया नौ दिनों तक यहां धार्मिक अनुस्ठानों का आयोजन किया जाएगा तथा राम कथा प्रवचन के साथ हवन व मंदिरों में प्रतिमाओ की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी शनिवार को सुबर नव निर्मित बालाजी मंदिर में गुरु जंबेश्वर भगवान के 120 सब्दों का पाठ कर नारायन दास के सानिध्य में हवन किया गया स्वामी भागिरत दास महराज के सानिध्य में यजमानों ने भगवान गणेश, श्री राम व बालाजी महराज की पूजा अर्चना की इस दोरान गोविंद चारियव आनंद भी उपस्तित रहे कलश्व सोबा यात्रा में जलका उत्सा गाउं में शनिवार को स्वामी सिव जोतिशा नंद महराज के सानिध्य में कलश्व सोबा यात्रा निकाली गई बड़ी संख्या में श्रदालू व सेर पर कलश लिये, महिलाएं व बालिकाएं हरी कीरतन करते हुए सोबा यात्रा में चल रहे थे स्वामी सिव जोतिशा नंद महराज जिग्यासू ने बताया कि बालाजी मराज की मूर्ती सत्तर से अधिक वर्सों से यहाँ प्रतिस्ठापित है जिसकी पूजा खेतोलाई वो आसपास छेतर के ग्रामीनों की और से श्रदा के साथ की जाती है यहाँ ग्रामीनों की और से मंदिर का निर्मान करवाया गया है जो पुन्य का कार्य है उन्होंने ग्रामीनों का मंदिर निर्मान के लिए अभार जताया कथा के पहले दिन कथावाचक जिग्यासु ने भगवान सिव व सौरठा पर चर्चा की उन्होंने रामचरित्र मानस मम्मे वर्णिच चौपाई भगवान विश्नु ब्रह्मा व सिव की कथाओं पर प्रवचन किये इससे पूर्व रामरतन व मांगिलाल विश्नुई की और स के कथावाचक का अभिशेक कर अभिनंदन किया गया